चतिस गावत प्रदेश वनों से घीरा हुआ प्रदेश है जहां छोटे बड़े अनेक पहार परवत निदिमान है ऐसे में आज हम सराय पाले के खुबसुरत वादियों की सेर करेंगे तो आईए चलते हैं सिसुपार परवत यहां परवत चतिसगर के सराय पाली से लगभग 26 किलोमेटर की दोरी पर इस्थित है यहां खुबसुरत पहारी सिरिंखला है जिसे बुढ़ा डोंगर भी कहा जाता है डोंगर को ही परवत या डोंगरी भी कहते हैं इस परवत का च्छेतर फल लगभग 10 किलोमेटर यहां पहारी की उचाई लगभग 900 मिटर है इस परवत की उचाई पर पहुचने के लिए कठिन कढ़ाई करना परता है यहां कहा जाता है कि किसी समय इस परवत पर राजा सिस्पाव राज्य करता था तथा उनकी विसाल तर महल यहां हुआ करता था अग्रजी से ना ने अपनी हुकूमत पहलाने के लिए राजा को चारो कॉप से घेल लिया तो राजा अपनी जान बचाने की विए इस विसालतम परवत से अपने घोरे के आखों में बट्टी बांकर उद गए कारंतर में यही से जन्प्रपात कूट पड़ा जिसे ही घोरा धार जन्प्रपात के नाम से जाना जाने रगा आज यहां अनेकी वाओं समों और समाज के हर तबके के लोग अपनी छुप्तियाओं और पिक्निक नामे आते रहते हैं भ равно से घड़ोर को आज़ा की में के रहते हैं नामस्तियाओं और समय सुनहों और सबस्त्रपात के कि कि कुछ इस पहाडी पर खुपशुरत प्राचिन सीव मंदिर है जो भगवान सीव कुसमरपित है यहाँ प्रतिवर्स मकर सक्रान्ति के परवन उसर पर प्रतिवर्स मेला का आयुजन होता है तो आप भी अपने परवाद के साथ यहाँ आकर खुपसरत वादियों का आनद ले सकते हैं